अरे बेटा बहुत देर हो गई, कब तक आएंगे वो?
आते होंगे।
ओ दो कौड़ी के चौकीदार, तू यहाँ क्या कर रहा है मेरे होने वाले दामाद के साथ? चल निकल यहाँ से, निकल।
अरे मम्मी आप ये क्या बोल रहे हो, ये shekhar के पापा हैं।
क्या ये चौकीदार किसका पापा है? shekhar का।
हाँ आंटी जी, ये मेरे पिताजी हैं।
अच्छा, और तुम क्या करते हो?
आंटी जी मैं अभी पढ़ाई कर रहा हूँ और मुझे उम्मीद है कि जल्दी मेरी नौकरी भी लग जाएगी।
तेरा दिमाग खराब हो गया है, तूने एक चौकीदार के बेटे से प्यार किया है, तू पागल हो गई है क्या?
अरे पर मम्मी।
चुप कर तू, मुझे तेरी कोई बात नहीं सुननी। अरे इनका स्टैंडर्ड देख और हमारा देख। अरे जो खुशियां मैं तुझे देती हूँ ये दे पाएगा क्या? अरे तूने सोच भी कैसे लिया कि तू एक गरीब लड़के से प्यार करेगी? अरे पूरी जिंदगी रोती रहेगी और जब तू रोएगी ना तब तुझे माँ भी नहीं मिलेगी, याद रखियो। मैं तुझे इस लड़के के साथ कभी भी नहीं रहने दूंगी, समझ में आया? यहाँ पर तू अपनी मर्जी से इतने पैसे लुटा देती है, अगर तू इसके घर जाएगी ना तो एक एक पाई पाई का हिसाब लेगा, ध्यान रखियो। एक बात कान खोल के सुन ले, मैं तेरी माँ हूँ, मैं बर्दाश्त कर सकती हूँ, और ये तेरा प्यार तेरी मर्जी है, तुझे प्यार को देखना है या माँ को देखना है।
आंटी जी रखूंगा इसकी खुशियों का ख्याल, खुद से ज़्यादा प्यार करता हूँ इससे, हर खुशी देने की कोशिश करूंगा इसे। अब भरोसा कीजिए मेरा, मैं आपसे वादा करता हूँ कि आपकी बेटी हमेशा मेरे साथ खुश रहेगी। पैसा कम है तो क्या हो गया, लेकिन खुशियाँ सिर्फ पैसों से तो नहीं आती है ना, रिश्तों में प्यार का होना भी तो ज़रूरी है।
अपनी जबान को लगाम दे के बात कर मुझसे, समझ में आया? मेरे से फालतू बकवास करने की जरूरत नहीं है। तेरे जैसे लड़कों को ना बहुत अच्छे से जानती हूँ। तेरा बाप तो गार्ड की नौकरी करता ही करता है, मुझे तो लग रहा है कल को मेरी लड़की को ले जाके ना तू भी वही काम करवाएगा, उससे गार्ड का काम करवाएगा, और ये मैं कभी होने नहीं दूंगी, समझ में आया? और सुन, तू इसके साथ नहीं जाएगी, तू मेरे साथ जाएगी घर पे। मैं तेरी शादी इससे कभी नहीं होने दूंगी। अरे इसके साथ जाके रोएगी पूरी जिंदगी, अभी भी टाइम है, मेरी बात सुन ले।
बहन जी आप कैसी बातें कर रही हैं, हम गरीब बेशक हैं लेकिन हम भी इज्जतदार लोग हैं। इस तरह आप हमें जलील मत कीजिए।
तू तो चुप कर, तेरी izzat को मैंने बहुत अच्छे से देखा तो कितना इज्जतदार है। मेरे से फालतू बकवास करने की जरूरत नहीं है। अगर तूने थोड़ी सी भी अक्कल अपने बेटे को दी होती ना तो आज वो मेरी लड़की को फंसाता नहीं, समझ में आया? इसका काम यही है, भोली भाली अमीर लड़कियों को फंसाना। ये ना जवान लड़ा रहा है, अब तू खड़े खड़े यहाँ देख के रहे, तू चल मेरे साथ, मैं तेरी शादी कभी नहीं होने दूंगी। चल मम्मी, पर तू चल यहाँ से।
shekhar
अरे कोमल, तुम अचानक यहाँ?
देखो, ये सारे सवाल जवाब ना बाद में करना। अब जो मैं तुमसे क्वेश्चन पूछने वाली हूँ ना, उसका सही सही जवाब दो। तुम मुझसे प्यार करते हो या नहीं?
करता हूँ।
तो कल मम्मी के आगे तुमने कुछ बोला क्यों नहीं?
अरे यार क्या बोलता तुम्हारी मम्मी के आगे मैं? ये बोलता कि मैं तुम्हें अच्छी जिंदगी नहीं दे सकता, हम गरीब लोग हैं, नहीं है यार हमारे पास इतना पैसा कि हम तुम्हें अच्छा लाइफस्टाइल दे सकें। तुम्हारी मम्मी तुम्हें बहुत अच्छा लाइफस्टाइल दे रही है, तुम उसमें खुश रहो।
मुझे लाइफस्टाइल वगैरह नहीं चाहिए, मैं सिर्फ तुम्हें जानती हूँ, तुमसे प्यार करती हूँ, मुझे तुम्हारे साथ चाहिए, मुझे तुम्हारे साथ रहना, मैं और कुछ नहीं जानती। और मैं ये भी जानती हूँ कि ये ऐसे पॉसिबल नहीं है, तो हम एक काम करते हैं, दोनों भाग चलते हैं।
कैसी बात कर रही हो तुम? भागना कोई सॉल्यूशन नहीं है, और कितनी बदनामी होगी तुम्हारी। नहीं, ये कदम नहीं उठाएंगे हम।
shekhar, तुम्हें समझ क्यों नहीं आ रहा है? मम्मी ऐसे नहीं मानेगी। अगर तुम मेरे साथ भागने के लिए रेडी नहीं हुए ना तो मैं अपनी जान दे दूंगी।
पागल हो गया यार तुम, जान देने की बात कर रही हो। कोई जान नहीं दोगे तुम, ठीक है? हम दोनों भागेंगे और इस शहर से कहीं दूर जाकर अपनी जिंदगी की एक नई शुरुआत करेंगे, ठीक है?
तुम अपना सारा बैग वगैरह पैक कर लो और ध्यान से कुछ छूटना नहीं चाहिए, मैं भी तैयारी करती हूँ।
ठीक है, तुम जाओ अभी।
shekhar, इस अटैची में सारे पैसे, घर में जितने भी पैसे थे ना, मैंने सारे रख लिए, और माँ के कुछ गहने भी। जब तक तुम्हारी नौकरी नहीं लगेगी ना, ये सारी चीजें हमारी मदद करेंगी। तुम्हारा बैग कहाँ है? चलना नहीं है क्या तुम्हें?
हम कहीं नहीं जा रहे हैं, समझे तुम?
तेरा दिमाग खराब हो गया है। तूने ये नहीं सोचा कि वो लड़की भी किसी के घर की इज्जत है। तेरा ये कदम उठाने से उनकी कितनी बदनामी होगी, तूने एक बार भी नहीं सोचा। अरे तेरे दिमाग में ये ख्याल क्यों नहीं आया कि उनके दिल पर क्या बीतेगी? अरे वो तो बच्ची है, वो तेरे साथ भागने के लिए राजी हो गई, लेकिन तू तो नादान नहीं है ना, तू क्यों तैयार हो गया उसके साथ भागने के लिए?
आप चिंता ना करें पापा, मैं कोई गलत कदम नहीं उठाऊंगा। जज्बातों में बहकर मैं गलत कदम उठाने के लिए तैयार हो गया था। वो तो अच्छा हुआ कि आपने हमारी बातें सुन ली और मुझे ये कदम उठाने से रोक दिया। मेरा वादा है आपसे कि मैं उसे सही सलामत उसके घर छोड़ के आऊँगा। आप बिल्कुल भी फिक्र ना कीजिए।
मेरी बात कान खोल कर सुन ले, अगर तू उसके साथ गया तो मेरा मरा मुंह देखेगा, समझे?
नहीं नहीं पापा, आप ऐसा ना बोले। आपके अलावा मेरा इस दुनिया में है ही कौन। आप चिंता ना करें ना, मैं कह रहा हूं आपसे कोई गलत कदम नहीं उठाऊंगा। हो गई गलती, जज्बातों में बह गया था, गलत कदम उठाने जा रहा था, लेकिन आपने समझाया मुझे तो आ गया है समझ में कि वो izzat है किसी घर की, और किसी की izzat को ऐसे सरेआम उछालना अच्छी बात नहीं होती है। वादा है मेरा आपसे कि सही सलामत उसे उसके घर छोड़ के आऊंगा। आप निश्चिंत रहें।
ठीक है, ख्याल रहे इस बात का कि तू कोई गलत कदम नहीं उठाएगा।
Are you stupid? ये क्या बकवास कर रहे हो? होश में तो मैं तुम्हारे लिए अपना सारा घर बार छोड़कर आ गई हूँ ये बैग लेकर, और अब तुम कह रहे हो कि हम भागेंगे नहीं, तो फिर मैं जाऊंगी कहाँ shekhar?
तुम्हारे घर जाएंगे हम, चलो मेरे साथ।
अरे पर
बेटा तुम दोनों और बैग के साथ?
ये आपकी बेटी, मैं इसे छोड़ने आया हूँ, ये मेरे साथ भागने के लिए तैयार थी।
बेटा ये सब बातें बाद में करेंगे, पहले अंदर आओ, लोग देखेंगे तो क्या समझेंगे, अंदर आओ।
नहीं आंटी जी, मुझे नहीं आना घर के अंदर। और हाँ, आपकी बेटी को इसलिए छोड़ने आया हूँ क्योंकि मुझे पता है कि जितना प्यार मैं आपकी बेटी से करता हूँ उससे कई गुना ज़्यादा प्यार आप उससे करती हैं। आपके घर की इज्जत है ये, और किसी के घर की इज्जत को सरेआम नीलाम करना अच्छी बात नहीं होती। बाकी तुम सुनो, ये गलत कदम उठाने की आज के बाद कोई ज़रूरत नहीं है। तुम्हारी माँ तुमसे बहुत प्यार करती हैं, ख्याल रखना इनका। आज के बाद हम दोनों कभी नहीं मिलेंगे।
shekhar, मम्मी, मैं shekhar के बिना नहीं रह सकती, मैं उससे बहुत प्यार करती हूँ। अगर उसने मुझे छोड़ दिया ना तो मैं जी नहीं पाऊंगी।
बेटा ऐसे मत बोल, तुझे shekhar के बगैर जीने की कोई ज़रूरत नहीं है। तू सच कह रही थी, shekhar तो बहुत ज़्यादा नेकदिल इंसान है, मैं उसे समझ ही नहीं पाई। अगर वो चाहता ना तो तुझे लेके भाग भी सकता था, पर उसने आज मेरी इज्जत बचाई है, वो तुझे घर तक छोड़ के गया। अब तू shekhar को बोल कि रिश्ते के लिए अपने पापा को हमारे घर लेकर आए, मैं तेरी शादी उसके साथ कर दूंगी बेटा।
सच में मम्मी?
हाँ बेटा।